श्री शिवाय नमस्तभ्याम, हर हर महादेव। दोस्तों देखिए, आज हम आपको पूज्य गुरुजी पंडित pradeep mishra ji की कथा सुनकर पांच ऐसे संकेतों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिन्हें देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके ऊपर शिव भगवान की कृपा पड़ने वाली है। दोस्तों, आपने भगवान शंकर का चित्र या मूर्ति देखी होगी। शिव की जटाएं होती हैं, उनकी जटाओं में चंद्र भी होता है। उनके मस्तक पर तीसरी आंखें, गले में सर्प और रुद्राक्ष की माला लपेटे रहते हैं। उनके एक हाथ में डमरू तो दूसरे में त्रिशूल है। उनके पूरे बदन पर वह भस्म लगाए रहते हैं। अगर किसी व्यक्ति को शिव कृपा के संकेत आने लगें तो समझ लीजिए कि उन पर शिव की कृपा पूरी तरह से होने लगेगी। उनके शरीर के निचले हिस्से में बाघ लपेटे रहते हैं। वह नंदी बैल की सवारी करते हैं और कैलाश पर्वत पर ध्यान लगाए बैठे रहते हैं। आज आपको शिव भगवान के ऐसे पांच संकेतों के बारे में बताएंगे। अगर किसी व्यक्ति को शिव कृपा के संकेत आने लगे तो समझ लीजिए कि उन पर शिव की कृपा पूरी तरह से होने लगेगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो में नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तभ्यम जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी जो भी कामनाएं जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए। पूज्य गुरु जी के अनुसार पहला संकेत यह है कि जब शिव कृपा व्यक्ति पर होती है तो उसे भविष्य की घटनाओं का पूर्वाभास होने लगता है। स्वप्न के माध्यम से ऐसे होता है, हमारा जो चेतन मन होता है वह हमारे जागने पर सक्रिय होता है, जबकि हमारा अवचेतन मन सदैव सक्रिय रहता है। जब एक व्यक्ति निरंतर शिव साधना में रहता है, शिव की भक्ति में लीन रहता है, तो ऐसे व्यक्ति का मस्तिष्क अद्भुत ऊर्जा से भर जाता है। व्यक्ति की आत्मिक शक्ति बढ़ जाती है, व्यक्ति की ऊर्जा केंद्रित होती है और विजन पावर बढ़ जाती है। और ऐसे में अवचेतन मन ब्रह्मांड में फैली ऊर्जाओं के संपर्क में आ जाता है। भगवान शिव से उस शाश्वत ऊर्जा से जुड़ जाता है जो सपने आते हैं वह घटित होते हैं। ऐसी शक्ति से विशेषकर शिव से जुड़ने के बाद जो भी स्वप्न व्यक्ति को आते हैं और विशेष करके जो स्वप्न ब्रह्म मुहूर्त में व्यक्तियों को आते हैं वह भविष्य की घटनाओं का पूर्वाभास होते हैं और भविष्य में होने वाली घटनाओं का व्यक्ति को पहले ही ज्ञान हो जाता है। यह सिर्फ शिव कृपा से ही संभव है कि व्यक्ति अपने अंदर की असीमित संभावनाओं को स्पर्श करने लगता है, देवतुल्य हो जाता है। और ऐसे ऐसे पूर्वाभास व्यक्ति को न सिर्फ स्वप्न में बल्कि किसी भी समय हो सकते हैं जो साधारण चेतना के स्तर पर अनुभव करना असंभव है। तो ये शिव कृपा का ही बहुत खास संकेत है। अगला संकेत दोस्तों, जब आपकी आंखें ब्रह्म मुहूर्त में अक्सर खुलने लगे और आपको ईश्वर का स्मरण स्वतः ही होने लगे और कभी आपको ऐसा लगे कि आपको कोई और किसी और दिशा की ओर ले जा रहा है, तो आप समझ लीजिए कि आपका सही समय आने वाला है। अगला संकेत, जब कोई हमेशा प्रसन्न रहने लगे और जो मनुष्य अपने क्रोध पर विजय प्राप्त कर ले तो उसे अच्छे समय का दर्शन होने वाला है। ऐसा मनुष्य जब किसी चीज़ के बारे में सोचता है तो उसे उम्मीद से भी ज़्यादा मिलता है और ऐसा भी माना जाता है मनुष्य में ईश्वर खुद बसते हैं। दोस्तों, अगर किसी के द्वार पर गाय बार बार खाने के लिए आए या बंदर आपके घर से कुछ उठाकर ले जाए या आपके घर के प्रांगण में बिल्ली अपने बच्चों को जन्म दे या पक्षी आपके घर में बसेरा बनाए, तो ये भी सभी संकेत हैं कि आपके जीवन में अच्छा समय आने वाला है और भगवान शिव जी की कृपा आपके ऊपर होने लगी है। अगर किसी मनुष्य के घर में छोटे बच्चे बार बार आपके घर आएँ और आपको देखकर बार बार मुस्कुराएं तो समझ लीजिए कि आपके जीवन में शुभ समय जल्दी आने वाला है। ऐसे भी बच्चे भगवान का रूप माने जाते हैं। साथ ही दोस्तों, जब मनुष्य को नए नए दोस्त मिलें, मनुष्य के खर्चे कम होने लगें और उसे नए स्रोत अपने आप दिखाई देने लगें, ऐसे में आप समझ लो कि आपका बुरा समय जाने वाला है और आपके घर लक्ष्मी जी का वास होने वाला है। जल्दी आपको सारी परेशानियों से मुक्ति मिलने वाली है। तो दोस्तों, ये थे भगवान शिव के ऐसे संकेत जिन्हें देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भगवान शिव की आपके ऊपर कृपा होने वाली है। अगर आपको पूज्य गुरु जी द्वारा बताए गए ये संकेत अच्छे लगे हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमोस्तभ्यम जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए।